Hello friends, CompetitionCommunity की weekly current affairs Program में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं हेमंत प्रधान। आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं पिछले वीक में साइंस एंड टेक्नोलॉजी और Environment से रिलेटेड उन सभी महत्वपूर्ण current affairs को जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, उन सभी फैक्ट को आज हम कवर करते हैं। और हमेशा की तरह हमारा अप्रोच रहेगा, हम Environment और साइंस एंड टेक्नोलॉजी पोर्शन को ज़्यादातर कवर करते हैं और यहाँ पे हमारा अप्रोच रहता है कि इससे रिलेटेड डायनेमिक यानी current affairs के साथ साथ इसके स्टैटिक पार्ट को भी कवर करते हैं ताकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से आपको एक बेहतर और सॉलिड अप्रोच मिल सके, जिसमें कि हम पिछले वीक में 24 अप्रैल तक के current affairs को कवर कर लिए थे। इसके आगे 24 से लेके 1 मई तक के current affairs को कवर करेंगे। दूसरी इंपॉर्टेंट पार्ट की याद रखना फ्रेंड्स कि हम पूरे सेशन के दौरान जितना भी हेल्दी डिस्कशन करते हैं, चाहे वो डायनेमिक हो स्टैटिक हो, ये सभी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रेलेवेंट होते हैं। चाहे आपका जो है one day exam MCQ based हो या रिटन एग्जाम की बात करें, किसी भी राज्य स्तरीय या राष्ट्रीय स्तर की बात करें, सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो इस बात को आप ध्यान रखेंगे। अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं कि आज के सेशन में सबसे पहले और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ये देख रहे हैं, that is a very important part of today's session, विश्व टीकाकरण जागरूकता सप्ताह का आयोजन 24 से लेके 30 अप्रैल, यानी कि अप्रैल लास्ट वीक की बात की जा रही है। अप्रैल लास्ट वीक को प्रतिवर्ष हम देखते हैं क्या मनाया जाता है, ये मनाया जाता है वर्ल्ड इम्यूनाइजेशन अवेयरनेस वीक मनाया जाता है। याद रखना कब, 24 से लेके 30 अप्रैल तक, ठीक है। भारत में समय से पहले एक दिन पहले 23 अप्रैल से पहले, 23 अप्रैल से लेके 30 अप्रैल तक ये मनाया गया था। जिसमें कि ये क्यों इंपॉर्टेंट है इस बात को ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये W H O World Health Organization के द्वारा ये क्या है, स्टार्टेड है, इनिशिएटेड है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और इस वर्ष 2022 का जो थीम था वो थीम था क्या है, लॉन्ग लाइफ फॉर ऑल, सभी के लिए लंबा जीवन, ये इस साल का थीम था। तो दो महत्वपूर्ण फैक्ट यहाँ पे समझिएगा, ये लास्ट वीक अप्रैल का लास्ट वीक जो होता है वर्ल्ड इम्यूनाइजेशन अवेयरनेस वीक होता है और यहाँ पे इसका थीम। अब यहाँ पे बात आ जा रही है इम्यूनाइजेशन, ये कौन सी बला है, क्योंकि अभी आपको पोस्ट कोविड इरा से पार होते हुए आए हैं, इसलिए आपको आसानी से पता होगा कि ये वैक्सीनेशन या जो है इम्यूनाइजेशन कौन सी बला है, जिसमें कि हमको वैक्सीन या टीका लगाया जाता है। तो याद रखना आप सभी कि जब हमारे बॉडी में क्या होता है, किसी प्रकार के वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, फंगस का जो है अटैक होता है, तो अटैक होता है तो आपकी बॉडी में क्या होती है, एक एंटीबॉडी बनती है, एंटीबॉडी बनती है। ये एंटीबॉडी आपके शरीर को क्या करती है, सुरक्षा प्रदान करती है, प्रतिरक्षा या इम्यून सिस्टम कहते हैं। लेकिन जब कोई विशेष प्रकार का वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ, फंगस आदि आते हैं तो उसके प्रति जो है आपकी बॉडी में रेजिस्टेंस पैदा करने के लिए हमको टीका लगाया जाता है, बाहर से हम वैक्सीन लेते हैं। ये वैक्सीन का काम भी वही होता है, आपके बॉडी में एंटीबॉडी बनाने की के जो है दर को बढ़ा देता है ताकि आपके बॉडी में इम्यून सिस्टम जो है वो डेवलप हो सके, और जिसके कारण जो है आप virus, bacteria, fungus, protozoa etcetera सभी पार्ट से क्या आपकी बॉडी को जो है प्रतिरक्षा आपका डेवलप हो सके और आप जो है सुरक्षित रह सके। अब यहाँ पे आज हम फोकस करने वाले हैं एक ऐसे सेगमेंट को जो हो सकता है आज तक आपने नहीं पढ़ा होगा और एक ऐसे इंपॉर्टेंट हम जर्नी को मैं बता रहा हूँ, डेवलपमेंट जर्नी को, जो आपके कंसेप्ट को पूरी तरह से क्लियर कर देगी। वो ये है कि क्या आपने कभी सोचा है कि आज़ादी के बाद से भारत में वैक्सीनेशन कब प्रारंभ हुआ, किस तरह आगे बढ़ा और किस तरह वो है वर्ष 2022 तक हम पहुंचे। तो हम देखेंगे कि वहां पोस्ट कोविड नहीं, हम पोस्ट इंडिपेंडेंस के समय से जब देखते हैं कि भारत में वैक्सीनेशन टीकाकरण प्रोग्राम स्टार्ट हुआ और ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो देखते हैं इस पार्ट को, इस डेवलपमेंटल जर्नी को आप समझिएगा। कोशिश करेंगे कि हम सभी फैक्ट को इसमें कवर कर लें, जिसमें कि हम बेसिकली फोकस करेंगे इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम पर, वैक्सीन को लेके। अब हमारे जो है प्रीवियस सेशन के दौरान शुरुआती दौर में जब हमने इस current affairs पार्ट को स्टार्ट किया था उस समय वैक्सीन को लेकर भी क्लियर किया गया था, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं कि आज जो है इस पार्ट को जो कवर करने वाले हैं कि भारत में, भारत में ठीक है, टीकाकरण, टीकाकरण यानी वैक्सीनेशन का कार्यक्रम या इसका हम कह सकते हैं डेवलपमेंटल प्रोग्राम, ठीक। तो इसमें याद रखना, मैं की वर्ड से बता रहा हूं। देखो एक वर्ड आपने सुना होगा ईपीआई, ठीक है। ईपीआई इसलिए सुना होगा क्योंकि शुरुआत जो है ये पार्ट था एक्सटेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन, ठीक है, विस्तृत टीकाकरण कार्यक्रम। ये स्टार्ट हुआ था 1978 में, 1978 में। सोचिए उससे पहले वैक्सीन भारत में लगाया नहीं जाता था। तो ये बात है कि भारत में इम्यूनाइजेशन, एक्सटेंडेड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम जो है स्टार्ट हुआ था, ठीक है, एक्सटेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन, जिसमें कि हम देखते हैं 1978 से प्रारंभ हुआ था। इसके बाद यह क्रमशः आगे बढ़ा, उसे फिर से क्या है थोड़ा बदला गया इसके अप्रोच को, और जैसे यूपीआई आप सुनते हैं ना तो उसको थोड़ा सा पलट देना, यूआईपी कर देना, यूनिवर्सल प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन। यहाँ पे देखते हैं ये हुआ था वर्ष 1985 में, ठीक है, जिसमें कि हमको जो है वैक्सीन लगाने थे डिफरेंट टाइप के डिसीज के, ठीक। अब यहाँ पे देखते हैं ये चलता गया, चलता गया, चलता गया। अब वर्ष, वर्ष 2009, वर्ष 2009 से लेकर वर्ष 2013 तक जो है देखा गया यही प्रोग्राम चल रहा था। क्या है इसे यूनिवर्सल प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन क्यों कहते हैं, ठीक है, सार्वजनिक टीकाकरण कार्यक्रम क्यों कहते हैं, क्योंकि ये सभी टाइप के वैक्सीन्स को लेकर आगे बढ़ रहा था। इसमें सभी टाइप के थे, आपके चेचक से लेके पोलियो से लेके सभी प्रकार के वैक्सीन्स थे। अब यहाँ पे जैसे ही पहुंचते हैं कि इस समय जो है इसका जो इम्यूनाइजेशन रेट जो है बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं दिख रहा था, हार्डली 1% का ग्रोथ दिख रहा था। तो उसके बाद जो है इसको फास्ट करने के लिए जो है यहाँ पे फास्ट करने के लिए एक इंपॉर्टेंट पार्ट जो है इसमें इनिशिएट किया गया वर्ष दिसंबर 2014 में, ठीक है, उसका नाम है मिशन इंद्रधनुष, ठीक है। मिशन इंद्रधनुष में क्या था कि यहाँ पे इंद्रधनुष में सात कलर होते हैं, ठीक है, तो सात इंपॉर्टेंट डिसीज को लेकर जो है तेजी से, मतलब बहुत ज़्यादा फास्ट और रैपिड टाइप का इसमें इम्यूनाइजेशन हो सके, इसलिए मिशन इंद्रधनुष लॉन्च किया गया था दिसंबर 2014 को। ये बातें आप याद रखना, ठीक है। इतना तो सभी को क्लियर हो गया है। अब ये जो मिशन इंद्रधनुष है, शुरुआत में सात इंपॉर्टेंट डिसीज को लेकर प्रारंभ किया गया था। अभी थोड़ी देर में मैं आपको वो डिसीज भी बताऊंगा, लेकिन यहाँ पे याद रखेंगे कि ये इस प्रकार भारत में 1978, फिर उन्नीस सौ पचासी और फिर वर्ष 2014 में इसे फास्ट और रैपिड करने के लिए इसे मिशन इंद्रधनुष नाम दिया गया और वैक्सीनेशन प्रोग्राम आगे बढ़ता चला गया। इसके बाद देखते हैं, है ना, मैं इसे मान लो शॉर्ट फॉर्म में लिखूं, एम आई लिख सकता हूं, मिशन इंद्रधनुष, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पे 2015 के बाद वर्ष 2017 को जो आया था, ठीक है, हाँ, ये हुआ था I am आई कहते हैं, ये हुआ था 2017 में। ये I am आई का फुल फॉर्म क्या है कि इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष, सघन इंद्रधनुष कार्यक्रम, ठीक है। क्या लिखे लिखेंगे, सघन इंद्रधनुष, इंद्रधनुष कार्यक्रम। और ये जो हुआ था यहाँ पे याद रखना, बेसिकली किस लिए किया गया था, कुछ ऐसे क्षेत्र जो शहरी क्षेत्र थे वो जो छूट गए थे उनको जो है ज्यादातर कवर करने के लिए I am आई या इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष जो है लॉन्च किया गया था। आप ये सभी पॉइंट्स समझ में आया इतना दूर तक, क्योंकि ये आपस में लिंक अप है। अब 2017 के बाद की आगे की स्थिति देखिए। 2017 के बाद ये I am आई मैं कह देता हूं 2017 है। इसके बाद देखते हैं कि ये क्या बेसिकली था कि शहरी जो जनता थी जो छूट गई थी, बेसिकली हमारा फोकस कौन होते हैं, हमारा फोकस होते हैं कि जो छोटे बच्चे हैं या जो गर्भवती माताएं हैं उनको वैक्सीन के लिए बेसिकली ज़्यादा फोकस किया जाता है। तो उसके बाद देखते हैं कि ये पार्ट हुआ, इसको और एक और नाम से जाना जाता है मिशन I am आई, है ना, I am I one point zero भी कह दिया जाता है, ठीक। इसके बाद देखते हैं I M I intensified mission Indradhanush 2.0, फिर आता है टू पॉइंट थ्री पॉइंट जीरो, तो I am आई, ठीक है, 3.0। इसके बाद देखते हैं I am आई, ठीक है, इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष, ये 4.0। ये जो है याद रखना इसी फरवरी 2017 को, 2022 को जो है ये प्रारंभ किया गया था। यस, जस्ट दो महीने, दो तीन महीने पहले की बात है। इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष, सघन इंद्रधनुष कार्यक्रम 4.0।
और याद रखना ये जो 3.0 था यानी इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष, सघन इंद्रधनुष कार्यक्रम का जो है 3.0, इसमें 12 ऐसे बीमारियों को कवर किया जाता है और यही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। 12 इंपॉर्टेंट डिसीज को जो है कवर किया जा रहा है और उसी को 4 में भी कवर किया जा रहा है, ठीक है। अब मिशन इंद्रधनुष 2.0 की बात करें, ये आया था जैसे कि ये 2017 है तो वर्ष 2019 और 20, ठीक है। अब आप लोग मुझे ये बताइए कि क्या आपने पल्स पोलियो जो है प्रोग्राम आपने सुना है, तो क्या मुझे आप बता सकते हैं कि भारत में पल्स पोलियो जो कार्यक्रम है कब स्टार्ट किया गया था, किस प्रकार ये आगे बढ़ा? तो इसका आंसर मैं ही बता देता हूं कि देखिए कि ये स्टार्ट हुआ था वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में पल्स पोलियो कार्यक्रम। अब ये पंचानवे से लेके 20 तक जाओ तो होते हैं पूरे के पूरे 25 वर्ष। तो 25 वर्ष तक हमने क्या डेवलपमेंट किया, क्या चीज़ें ने अचीव किया, इसको लेकर रिव्यू किया गया और इसे और आगे बढ़ाया गया, यानी कि I am आई 2.0 का संबंध पल्स पोलियो कार्यक्रम के साथ प्रत्यक्ष तरीके से था। उन्नीस सौ पंचानवे से प्रारंभ हुआ पल्स पोलियो कार्यक्रम इतना सक्सेसफुल रहा कि वर्ष 2014 तक भारत पूरी तरह से पोलियो मुक्त राष्ट्र बन गया, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि 2014 को भारत क्या है, पोलियो मुक्त राष्ट्र बन गया। पोलियो क्या है, एक वायरस है, पोलियोमाइलाइटिस वायरस, ठीक है। पोलियो डिसीज उससे होता है, जो बेसिकली क्या होता है आपके वर्टिब्रल कॉलम यानी आपके मेरु रज्जु को प्रभावित करता है, जिसमें कि क्या होती है कि नर्व से रिलेटेड, तंत्रिकाओं से रिलेटेड प्रॉब्लम आती है, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना पोलियो मुक्त भारत कब बना, पोलियो मुक्त भारत वर्ष 2014 में बना, ठीक। तो ये देख रहे हैं कि वर्ष 1978 से प्रारंभ हुआ भारत का वैक्सीनेशन प्रोग्राम अब वर्ष 2022 के आते आते तक इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष का रूप ले चुका है, जिसमें कि हम देखते हैं 12 ऐसे इंपॉर्टेंट डिसीज को कवर किया जाता है जो वैक्सीनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ये वो 12 वैक्सीन है जो आपके एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है और आप एग्जाम में अगर देखोगे तो ज्यादातर वैक्सीन इसी से पूछे जाते हैं, इसलिए यहाँ पे इसको कवर कर रहे हैं। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं डिप्थीरिया। डिप्थीरिया जो है आप देख रहे हैं यहाँ पे मिशन इंद्रधनुष 3.0 के तहत ये शामिल किया गया था। अब 4.0 इसलिए यहाँ पे लिखा गया है कि अगर हम भारत में देखेंगे तो भारत में क्या है, काफी बड़े क्षेत्रों को ये शामिल किया जा रहा है, जिसमें अराउंड 416 ऐसे जो हैं यहाँ पे जिलों को शामिल किया गया है। भारत में कुल कितने जिले हैं, तो 770 प्लस जिले हैं, 773 अभी लास्ट मैंने जो चेक किया, लेकिन अगर आप सेंसस को माने तो सेंसस को 2011 के हिसाब से 640 जिले हैं, तो उसमें क्या है 416 जिले आसपास जो है यहाँ पे इसमें मिशन इंद्रधनुष 4.0 को लागू किया गया है, जिसमें कि करीब करीब 33 राज्य और केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो जो डिसीज की बात मैं कर रहा था कि डिप्थीरिया, वूपिंग कफ यानी काली खांसी, टिटेनस, पोलियो, ट्यूबरकुलोसिस या तपेदिक या टीबी कह देते हैं इसे, ठीक है, हेपेटाइटिस बी। तो ये जो सभी डिसीज देख रहे हैं इनको जो है शुरुआती क्रम में क्या है इसे शामिल किया गया था। फिर मेनिंजाइटिस जो एक क्या है मस्तिष्क बीमारी है, ये आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है। मेनिंजाइटिस क्या है, बेसिकली आपके ब्रेन में स्वेलिंग हो जाती है, ठीक है। ये जो मेनिंजाइटिस बीमारी है आ, जो है इससे क्या अगेंस्ट में और निमोनिया के अगेंस्ट में क्या वैक्सीन दे दिया जाता है। हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी संक्रमण, जापानीज इंसेफेलाइटिस, इंसेफेलाइटिस, ये जो डिसीज है ये से भी शामिल किया गया। रोटा वायरस वैक्सीन दी जाती है, न्यूमोकोकल कंजुगेटेड वैक्सीन है, पीसीवी वैक्सीन इसे भी कह देते हैं, खसरे खसरा यानी मीजल्स रुबेला वैक्सीन भी दिया जाता है। तो इसमें जो दो पार्ट देख रहे हैं, हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी और जापानी इंसेफेलाइटिस जो है ये केवल जो है कुछ निश्चित जो है चुनिंदा जिलों में ही क्या है इसे क्या है लागू किया गया है, ठीक। बस इतना आप याद रखिएगा। ये डिसीज आपके एग्जाम के लिहाज से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आज नहीं तो कल डेफिनेटली आपको आपके एग्जाम में ये टकराने वाला है, तो ध्यान रखिएगा। थोड़ा तकलीफ जरूर कर लीजिएगा कि इनको सबको याद करने में, लेकिन स्टार्टिंग क्रम में आप शुरुआत के साथ को करें, फिर उसके बाद ऐड जो है ये दो चीज़ जो चुनिंदा जिलों वाला ऐड करेंगे तो बाकी आसानी से इजीली लर्न हो जाएंगे, ठीक है। ये बातें आपको याद रखनी है। अब चलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डे की ओर। इस जो वीक था ये वीक फिर से एक इंपॉर्टेंट डे के लिए जो है इंपॉर्टेंट है यहाँ पे कि किस लिए जो है यहाँ पे देखिए कि विश्व मलेरिया दिवस जो है 25 अप्रैल को एवरी ईयर क्या है यहाँ पे जो है मनाया जाता है, ताकि वैश्विक रूप से क्या है इसके प्रति ज़्यादा अवेयरनेस फैल सके, ज़्यादा इसमें जागरूकता फैल सके। तो विश्व मलेरिया दिवस जो है ये भी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इनिशिएटेड है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। वर्ष 2022 की थीम जो है मलेरिया रोग के बोझ को कम करने के लिए और जीवन की बचाने के लिए नवाचार यानी इनोवेशन का प्रोग्राम जो है उसका उपयोग करें, ये कहा जा रहा है। अब मलेरिया से लेके दो इंपॉर्टेंट बातें मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा, बताना चाहूँगा कि याद रखना कि ये जो मलेरिया डिसीज होता है, मलेरिया जो बीमारी होती है, ये बेसिकली क्या किससे होती है, तो जनरली यहाँ पे दो प्रकार के आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला है मादा एनाफिलिस मच्छर के काटने से होती है। तो ऐसे मच्छर जिसके काटने से दर्द नहीं होता या जिसके काटने से दर्द होता है वो मादा एनाफिलिस नहीं होता। मैं रिपीट करूंगा, ऐसे मच्छर जिसके काटने से आपको दर्द महसूस होता है वो मादा एनाफिलिस नहीं होता। अब यहाँ पे याद रखना कि जो ऐसा मादा एनाफिलिस मच्छर है जो काट रहा है आपको पता भी नहीं चल रहा, वही आपका मलेरिया का जो है मच्छर हो सकता है इसमें। लेकिन वो काटने से हो रहा है, लेकिन उसके में क्या होता है, प्लाज्मोडियम पैरासाइट होता है। ये मच्छर, ये जो होता है पैरासाइट के कारण जो होता है आपको मलेरिया होता है। किसके कारण होता है मलेरिया? ये होता है प्लाज्मोडियम पैरासाइट के कारण होता है, जो मादा एनाफिलिस मच्छर के उसके डंक में बैठा होता है और जैसे ही वो इंजेक्ट करता है आपकी बॉडी में तो आपके बॉडी में वो चला जाता है। तो दो इंपॉर्टेंट देखो, टोटल तो पांच ऐसे इसके जो है अलग अलग टाइप्स हैं, लेकिन प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, ठीक है, वाइवैक्स, ठीक है, वाई वैक्स और प्लाज्मोडियम फैल्सीपैरम, ये दोनों एग्जाम में पूछा गया है। प्लाज्मोडियम फैल्सीपैरम, ठीक है, फैल्सीपैरम ये क्या है, प्लाज्मोडियम के पांच जो है इसके जो टाइप्स हैं उसमें दो हैं। तो फैल्सीपैरम बहुत डेंजरस होता है, याद रखना, इससे डेथ भी हो जाती है। तो वाइवैक्स और फैल्सीपैरम बेसिकली दो टाइप के जो है डिसीज जो है भारत में दो टाइप के पैरासाइट जो है ज़्यादातर केस देखे जाते हैं। भारत जो है पूरे विश्व में देखा जाए, भारत में विश्व का जो है तीन प्रतिशत केस जो है भारत में मिलता है, बस इतना याद रखें, ठीक है। वाइवैक्स और फैल्सीपैरम कई बार एग्जाम में पूछा गया है, अगर आप जनरल साइंस के पेपर को सॉल्व करेंगे तो आपको ये दिख जाएगा, ठीक। अब यहाँ पे मादा एनाफिलिस और प्लाज्मोडियम पैरासाइट भी आपको एग्जाम में दिख जाएगा। तो बस इतना याद रखें, इतना आपके इस साल के कंटेंट के लिए, इस मलेरिया से रिलेटेड चीज़ें के लिए काफ़ी है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं world intellectual property organisation Y W I P O का आप नाम सुने होंगे कि जैसे कि आपने कोई इन्वेंशन किया, आपने किसी प्रकार का आविष्कार किया, आपकी कुछ बौद्धिक क्षमता के थ्रू आपने कुछ डेवलप किया, अब उसे आपको पेटेंट करना है या आप उसको क्या करना चाहिए, कॉपीराइट करना है। तो कॉपीराइट या किसी भी बौद्धिक क्षमता के तहत ऐसे जो है नए प्रकार के निर्मित इनोवेटिव ऐसे प्रोडक्ट के लिए जिसे आप क्या कर सकते हैं, उसे हम कर सकते हैं, आप अपने नाम पे पेटेंट कर सकते हैं, कॉपीराइट कर सकते हैं। तो ये इसके लिए सबसे पहले W I P O world intellectual property organisation का एक कन्वेंशन हुआ था उन्नीस सौ सत्तर में, तब से लेकर जो है यहाँ पे इस प्रकार का कंसेप्ट लाया गया था। और भारत देखते हैं कि भारत उन्नीस सौ पचहत्तर में इस डब्ल्यू I P O का सदस्य बन गया, जिसमें कि हम देखते हैं मानव बुद्धि के द्वारा कोई भी चीज़ें निर्मित होती है उसे हमको कॉपीराइट करना है, पेटेंट करना है, उसका ट्रेडमार्क आदि को करना है, अब आपके नाम के करना है, किसी संस्था के नाम पर करना है, तो ये वैश्विक स्तर पर मान्यता प्राप्त या वैश्विक स्तर पर आपको ये क्या है, पूरी आपकी बौद्धिक संपदा का जो है संरक्षण करेगा, जो किसका नाम है, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन डब्ल्यू I P O, ठीक है, जिसमें कि आपका जो है पूरा जो आपका जो आविष्कार है या आपके जो द्वारा जो निर्मित जिस प्रकार की किसी भी प्रकार की आपकी जो इंटेलेक्चुअल लाइक प्रोडक्ट है, वो प्रोडक्ट का संरक्षण जो है इसी के तहत किया जाता है। इसका वायलेशन होने पर जो है बहुत बड़ी पेनल्टी भी लगती है, याद रखना, ठीक है। तो ये जो है ये डे आपके एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट है। इन जनरली हम इस प्रकार के डेट को नहीं पढ़ते, तो जो है अगला छब्बीस अप्रैल को ये क्या है मनाया जाता है। ये भी क्या है आपका इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इसलिए ये इंपॉर्टेंट डे है। क्लियर हो गया आप सभी को? आगे बढ़ें तो आगे हम बढ़ते हैं कि एक ऐसा इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपके एग्जाम के लिहाज से फिर से इंपॉर्टेंट है कि आपने क्या सुना होगा, भारतीय कोस्ट गार्ड सुना होगा, ठीक है। जो है भारतीय कोस्ट गार्ड का नाम जानते हैं, उन्नीस सौ अठहत्तर में भारतीय तट रक्षक बल की स्थापना की गई थी, जो शांति काल में, शांति काल में हम देखते हैं बेसिकली भारत के बॉर्डर को, भारत के बॉर्डर, वो कौन सा बॉर्डर, वो देखते हैं कोस्ट गार्ड यानी समुद्री बॉर्डर को क्या करती है, सुरक्षा प्रदान करती है। तो इसमें क्या है, हाल ही में क्या है, एक नया जो है पोत जो है ऊर्जा प्रवाह को इसमें शामिल किया गया है। और ये ऊर्जा प्रवाह जो है अभी देखते हैं कि हाल ही में जो है इसे कोची में इसमें शामिल किया गया, जो अब भारतीय तट रक्षक बल में क्या है शामिल किया गया है। अब ये पॉइंट मैं इसलिए आपके एग्जाम के लिहाज से लेकर आया हूं क्योंकि इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट है कि भारत में भारतीय तट रक्षक बल का मुख्यालय कहाँ है। आप बता सकते हैं भारत में भारतीय तट रक्षक इंडियन कोस्ट गार्ड का मुख्यालय है न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली में। इसके अतिरिक्त देखेंगे अगर आप एग्जाम को सॉल्व करके देखेंगे, प्रीवियस इसके पेपर को सॉल्व करके देखेंगे तो कुछ डिफरेंट टाइप के इसके रीजनल मुख्यालय यानी कि क्षेत्रीय कार्यालय का भी यहाँ पे एग्जाम में क्वेश्चंस आया हुआ है। तो कुछ फैक्ट यहाँ पे सुन लीजिए। इसका स्टैटिक पार्ट बेसिकली ये ऊर्जा सुरक्षा जो है या ऊर्जा प्रवाह जो पार्ट है ये जो है नया पोत इसमें शामिल किया गया है, ये याद रखना, ठीक है। बस अब इतना याद रखने के बाद इसका स्टैटिक पार्ट देखिए जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। ये है पूरा भारत। अब भारत में यहाँ पे देख रहे हैं कि इसमें जो है ये पूरा जो कोस्ट वाला पार्ट है, तट वाला जो पार्ट है, यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर पूरे यहाँ तक ये अंडमान, अंडमान वाला पार्ट भी हो गया। तो यहाँ पे देखेंगे कि इधर दो प्लस इधर तीन, पांच ऐसे जो है इसके जो है क्षेत्रीय मुख्यालय है, रीजनल हेडक्वार्टर्स हैं। तो इन हेडक्वार्टर्स में देखिए सबसे पहले इसका मुख्यालय देख रहे हैं कि न्यू दिल्ली में है, और देखते हैं क्षेत्रीय मुख्यालय मुंबई, तो ये आपका जो है मुंबई वाला पार्ट है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं क्या है यहाँ पे आपका गांधीनगर, ठीक है, मुंबई और गांधीनगर। और ये आपको देख रहे हैं कि देखिए मुंबई, ठीक है, पश्चिमी क्षेत्र यानी वेस्टर्न जो है रीजन को यहाँ पे उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे, मुंबई में है। देन आफ्टर अगर आप देखेंगे इसका जो है एक और इंपॉर्टेंट पार्ट जो होता है गांधीनगर, तो गांधीनगर क्या है इसका उत्तर पश्चिमी, ठीक है, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट जो है, नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट को ये कवर करता है, ये आपका गांधीनगर। तो पांच रीजनल मुख्यालय है, तो दो आपको समझ में आ गया जो इसके पूर्वी तट में है, ठीक है, सॉरी पश्चिमी तट में है। अब पूर्वी तट में जैसे ही जाते हैं तो एक आता है चेन्नई, एक आता है कोलकाता, तीसरा आता है पोर्ट ब्लेयर। तो यहाँ पे आगे आपका पूरा ये जो पार्ट देख रहे हैं ये चेन्नई आपका आ गया। इसके बाद देखते हैं चेन्नई के बाद यहाँ पे अंडमान की राजधानी पोर्ट ब्लेयर, और वैसे ही देखते हैं यहाँ पे आपका कोलकाता, ठीक है। तो ये ओवरऑल अगर आप देख रहे हैं कि पांच ऐसे इसके रीजनल मुख्यालय हैं, क्षेत्रीय मुख्यालय हैं, तो आपके जो है डिफेंस टेक्नोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से ये कंटेंट इंपॉर्टेंट है। तो हाल फिलहाल में जो भी आप पेपर देखेंगे तो आने वाले समय में ये चीज़ें मजबूत होती जा रही हैं, भारत का तट रक्षक मजबूत होता जा रहा है, इसलिए जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट होने लगी है। जो पहले देखते हैं जैसे कि आप भारत में देखते हैं कि जितने भी फोर्सेस देखते हैं जैसे कि आप देखते हैं कि सीआरपीएफ देखते हैं, बीएसएफ देखते हैं, एसएसएफ देखते हैं, ऐसे बहुत सारे जो पार्ट देख रहे हैं, तो वो सभी पार्ट के अलावा जो ये कोस्ट गार्ड वाला पार्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, क्योंकि हमारी सामरिक दृष्टि से ये बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट हो गया है। ठीक है, तो ये बातें आपको याद रखनी है कि कौन सा ऊर्जा प्रवाह रिसेंट में इस प्रकार का नया पोर्ट शामिल किया गया है। जैसे ये तटरक्षक है, ये तटरक्षक है, वैसे ही क्या एक नया नाम है ऊर्जा प्रवाह, इसे शामिल किया गया है। ठीक है, जिसमें कि ये रीजनल सेंटर है, उसके, उसको असिस्ट करने वाले और छोटे-छोटे सेंटर्स होते हैं, जिसमें कि हमने इससे पहले कोची देखा। ठीक, ये बात है सभी को क्लियर हो गई। तो कितने जो है जो क्षेत्रीय मुख्यालय, पांच क्षेत्रीय मुख्यालय, क्लियर हो गया। आगे हम देखेंगे तो आगे ये देखते हैं कि भारत का जो है बहुत इंपॉर्टेंट और मिसाइल जिसका नाम है ब्रह्मोस। ठीक है, ब्रह्मोस बेसिकली ब्रह्मपुत्र, ब्रह्मपुत्र और ये ब्रह्मपुत्र भारत की नदी है और मस्कवा नदी जो रशिया की है, इनके संयुक्त नाम से जॉइंट टेक्नोलॉजी के थ्रू डेवलप जो है भारत की सबसे शक्तिशाली क्रूज मिसाइल है। ठीक है, क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल की बात मैं पहले भी कर चुका हूं। फिर से देखते हैं कि जैसे ये जमीन है, जमीन है तो हम देखते हैं इस प्रकार एक बैलिस्टिक पाथवे के थ्रू यहाँ पे किसी मिसाइल को क्या है लॉन्च किया जाता है। और ये क्या है, ये मान लो वायुमंडल है, वायुमंडल एटमॉस्फेयर के बाहर चला जाता है और ग्रेविटी का प्रयोग करता हुआ ये सीधा अटैक करता है टारगेट पर। ये टारगेट टी है। तो इस प्रकार बैलिस्टिक पाथवे प्रक्षेप पथ में जो जाता है उसे बैलिस्टिक मिसाइल कहते हैं। अग्नि सीरीज की मिसाइल जो होती हैं वो बैलिस्टिक मिसाइल है। ठीक है, अब वैसे देखते हैं जो है आपका जो है ब्रह्मपुत्र और मस्कवा के संयुक्त नाम से बना हुआ ब्रह्मोस मिसाइल, ये क्या होता है, एरोडायनेमिक पाथवे को फॉलो करता है। एरोडायनेमिक पाथवे आप समझते हैं, ठीक है, लाइक ये सीधा यहाँ पे है और क्या करता है, थोड़े समय के लिए ऊपर जाएगा लेकिन ये एटमॉस्फेयर से बाहर नहीं जाएगा। और इस प्रकार जो है टारगेट, ये एरोडायनेमिक पाथवे है। जितने भी जेट विमान वगैरह जो जाते हैं, ठीक है, जो हवाई जहाज वगैरह जाते हैं वो एटमॉस्फेयर से बाहर नहीं जाते। ठीक है, तो यहाँ पे देखते क्या है कि ये एरोडायनेमिक पाथ पे जाने वाला है। अब ये बात करेंगे कि जो ब्रह्मोस मिसाइल को यहाँ पे क्यों आप पढ़ रहे हैं, क्योंकि ब्रह्मोस मिसाइल तो भारत में पहले से डिस्कस कर लिया, कर लिया, डेवलप कर लिया गया है, तो इसे फिर से क्यों पढ़ रहे हैं? इसलिए पढ़ रहे हैं कि समय समय पर हम टेक्नोलॉजी का जो है अपग्रेडेशन करते हैं, नए प्रकार के टेक्नोलॉजी को शामिल करते हैं, तो उस समय फिर उस टेक्नोलॉजी का प्रदर्शन करना होता है, उसका जो है हमको डेमोन्स्ट्रेशन करना होता है। तो इस समय यहाँ पे देखेंगे कि ये जो सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है ये क्या है, एंटीशिप है। एंटीशिप जो है जानते हैं किससे पारी है, उसको जो है उससे बच के क्या है सामने वाले को विध्वंस कर देगा, उसे अटैक कर देगा, उतना लीथल है। ये एकमात्र ऐसा मिसाइल है जिससे चाइना बहुत ज्यादा डरता है। इन जनरली अग्नि सीरीज भी है पावरफुल, लेकिन वो रेंज वाइज बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन पावरफुल और ज्यादा लीथल या घातक जो है वो यही है ब्रह्मोस सीरीज का। तो ब्रह्मोस सीरीज का ये जो मिसाइल है, या ये जो आप देख रहे हैं कि ये जो आपका बेसिकली क्रूज मिसाइल है। इस क्रूज मिसाइल की कुछ बातें समझनी होगी हमको। सबसे पहले ये समझिए कि तीन इंपॉर्टेंट स्पीड वाले जो है आपके लाइक मिसाइल होते हैं। एक होता है सबसोनिक, एक होता है सबसोनिक, एक होता है आपका सुपरसोनिक, ठीक है, सुपरसोनिक, और तीसरा होता है हाइपरसोनिक, ठीक है, हाइपरसोनिक। तो हाइपरसोनिक देखो, सबसोनिक अगर ध्वनि की गति की तुलना में वो क्या है उससे कम हो, जिसे एक मैक कह देते हैं, एक मैक तक हो, यानी जीरो पॉइंट समथिंग जो भी है, जीरो पॉइंट फाइव से लेकर जीरो पॉइंट नाइन नाइन तक लेके जो भी आप लेंगे, मतलब एक से कम हो तो सबसोनिक मिसाइल होती है। सुपरसोनिक मिसाइल जो होती है बेसिकली दो से लेके जो है तीन जो है मैक तक हो तो ये आप देखते हैं क्या है, ये आपका सुपरसोनिक मिसाइल है। और अगर पाँच से ऊपर हो, पाँच मैक्स से ऊपर हो, तो ये क्या हो जाता है आपका हाइपरसोनिक हो जाता है। तो ये जो ब्रह्मोस मिसाइल है, हम जो है सुपरसोनिक मिसाइल का टेस्टिंग किए हैं। अभी हमारे पास भारत में जो क्षमता है वो सुपरसोनिक मिसाइल की ज़्यादा है। हालांकि फ्यूचर में हम इस टेक्नोलॉजी को हासिल करने में लगभग सफल हो गए कि हम हाइपरसोनिक मिसाइल भी बनाएंगे। आ, उसका टेक्नोलॉजी प्रदर्शन ऑलरेडी किया जा चुका है, उसका अपग्रेडेशन जो है पार्ट अभी बचा हुआ है, ठीक। तो याद रखना कि अंडमान निकोबार कमान को ये जो है पूरी सर्विस इनके तहत जो है यहाँ पे इसे आप या का कहा जाए परीक्षण किया गया था। और अंडमान निकोबार का जो कमान है ये भारतीय सशस्त्र बलों की एकमात्र त्रिसेवा कमान है, एयरफोर्स, ठीक है, नेवल एंड द डिफेंस, यानी कि आर्मी वाला पार्ट, यानी तीनों सेवाएं यहाँ पे मिलती है, एकमात्र ऐसा कमान है, ठीक है, ये बात याद रखेंगे। मिसाइल ये ब्रह्मोस जो है बेसिकली रशिया के बहुत इंपॉर्टेंट सहयोग के कारण बन पाया। रशिया हमारा फ्रेंड नेशन रहा है, मित्र देश रहा है। इसके अलावा बहुत सारी ऐसी बड़ी-बड़ी चीजें आप हिस्ट्री में सुनते हैं जिसे भारत के ने जो है उसे यूज किया और भारत ने अपने दुश्मनों को हराया। तो उन सभी महत्वपूर्ण फैक्ट जो भारत और रशिया के बीच में ट्रेड का पार्ट बनते हैं, इंपॉर्टेंट जो है भारत और रशिया के बीच में जो और सामरिक संबंध है या उनके प्रति साथ जो है एक रक्षा संबंध है, ये सभी रक्षा संबंध किन किन हथियारों के आयात और निर्यात से संबंधित हैं, इसे भी जरूर याद रख लीजिएगा, क्योंकि ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर्स में यही कंटेंट पूछे गए हैं, क्योंकि भारत एकमात्र ऐसा देश है जो रशिया के साथ बहुत ज़्यादा क्लोज बॉन्डिंग रखता है, ठीक है, बाकी के साथ कहीं ना कहीं इफ्स एंड बट्स लगे होते हैं। तो ये पार्ट आप देखिए कि भारत और रशिया के बीच में मजबूत जो है रक्षा संबंध होने का कारण क्या है। ये देख रहे हैं INS Vikramaditya, INS Vikramaditya Indian naval system जो है आप देख रहे हैं, विक्रमादित्य भारत का जो है संभवतः कहना चाहिए एकमात्र विमान वाहक जो है यहाँ पे एयरक्राफ्ट कैरियर जो है आपका आ, ये आप देखते हैं आईएनएस है, जिसमें कि आप देखते हैं कि इसमें हम देखते हैं ये सोवियत यानी कि उस रूस के द्वारा निर्मित जो है पोत है, जिसे 2013 में भारत में शामिल किया गया था। रिसेंटली एक और देख रहे हैं यहाँ पे भारत में सेकंड है, तो सेकंड और जो है अभी नए नए ऐड होते जा रहे हैं, लेकिन ये एकमात्र अभी फंक्शनल पार्ट है, ठीक। अब देखते हैं भारत जो है रशिया के साथ किस किस प्रकार की एग्रीमेंट कर रखा हुआ है, ये इसका स्टैटिक पार्ट जो पास्ट की है, ठीक है। इसके आगे की चीजें डेवलपमेंटल पार्ट है वो करंट का होगा। जैसे कि देख रहे हैं कि भारत को जो है S forty anti ship missile system मिलने वाला है, ये क्या है, इसका फ्यूचर का पार्ट है। अब यहाँ पे जो पास्ट में हम देखते हैं कि प्रोजेक्ट 75 के तहत जो है भारत को जो है छह ऐसे पारंपरिक पारंपरिक ऐसे आ, हमको जो है पनडुब्बी सबमरीन देने वाला है, ठीक है। जो प्रोजेक्ट 75 पिछले ही सेशन में हमने कवर किया हुआ था। तो प्रोजेक्ट 75 क्या है, हम देखेंगे कि हमारा जो पनडुब्बी के प्रति जो हमारी आत्मनिर्भरता है, जिसमें कि हमारी आत्मनिर्भरता अलग-अलग सेक्शन में है कि कुछ टेक्नोलॉजी वाला है, कुछ प्रोडक्ट को भी बाय करेंगे और हम खुद डेवलप करेंगे, ठीक है, कुछ टेक्नोलॉजी की मदद लेंगे दूसरे देशों से। तो इस प्रकार का में जो है फ्रांस और आपके देख रहे हैं कि रशिया हमको काफ़ी मदद करने वाले हैं। तो रशिया के थ्रू जो है छह ऐसे एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन पारंपरिक कन्वेंशनल पनडुब्बी मिलने वाले, यानी वो न्यूक्लियर सबमरीन नहीं है। आपको याद आ रहा होगा आईएनएस चक्र, ठीक है, आईएनएस चक्र बनाने में, आईएनएस चक्र को भी लीज में लेने में किसने मदद किया था, रशिया ने मदद किया था। तो ये बात याद रखना है आपको, ठीक। अब जो है ये बात याद रखेंगे, सुखोई को कौन भूल सकता है, सुखोई जो है बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जो है जो है आपको वॉर में काम आया था। मिग जेट के जितने भी विमान हैं ये सब क्या रशिया से हमने इंपोर्ट किया हुआ है। आपको एग्जाम में पूछा गया cgpsc में I L seventy eight क्या है, एयर टैंक है जो रूस के द्वारा निर्मित है, ठीक है। ये बातें आपको याद आ रही होंगी। और भारतीय सेना का प्रमुख जो है बैटल टैंक टी सेवेंटी टू और T ninety, T ninety Bhishma tank याद आ रहा है आपको, तो टी सेवेंटी टू और टी नाइन्टी इस प्रकार के जो है टैंक जो है भारत ने रशिया से ही आयात किया हुआ है। इसी अलावा, इसके अलावा जो है S forty anti missile system, जिसमें कि दुश्मन देश हम पर अटैक करेगा तो हमारे जहां पे एस फोर्टी, जैसे कि भारत जो है लद्दाख में उसे तैनात करने की बात कही जा रही है, जिसमें कि हम देखेंगे चाइना जब भी भारत पर अटैक करेगा वो टी जो है यहाँ पे इसे देखेंगे कौन सा एस फोर्टी जो है उसे डिस्ट्रॉय कर देगा हवा में ही, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं guided missile system different type के जो है ऐसे आप लाइक मिसाइल जो हैं, जो खतरनाक टाइप के मिसाइल हैं, वो भी भारत को जो है इंपोर्ट किया गया है रशिया के द्वारा, ठीक है। तो इस प्रकार की बातें बस याद रखेंगे जो इस वीक में current affairs के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट था, जिसे आज हमने सेशन के दौरान कवर किया। अगले वीक में फिर से मिलेंगे current affairs के कुछ और महत्वपूर्ण सेगमेंट के साथ। Thank you so much, have a nice day.